बिसमिल्ला रख्मान रहीम, असलाम उलेकुम ठीकलास, तोड़े वी विल डू एप्लिकेशन, एप्लिकेशन एप्लिकेशन फॉर सिख लीव, एप्लिकेशन हम करेंगे और बीमारी की दरफास्त हम करेंगे, यहां पे है दा प्रिंसीपल और यहां पे जब हम राइट करते है एप्लिकेशन, तो यहां पे हम लेफ्ट साइट से स्टार्ट करेंगे और दा जो है उसका जो टी है वो कैपिटल होगा, और प्रिंसीपल का जो पी है वो भी कैपिटल होगा, और यहां पे इसके बाद दा प्रिंसीपल के बाद जो है वो कौमा आएगा, और इसमें आपने हास तोर पे जो principal के spelling है उनका ख्याल रखना है principal के spelling है P-R-I-N-C-I-P-A-L next है जो next line में हम write करेंगे district public school and college और यहां पे इसको यहां पे कौमा आएगा और district का जो D है वो capital होगा public का P capital होगा school का S capital होगा और college का C capital होगा और हम next line में नीचे हम write करेंगे चक्वाल और चक्वाल के आगे full stop आएगा next है हम write करेंगे sir sir जो हम write करेंगे वो जो हमने da start किया था उसके बिलकुल नीचे हम sir जो है वो write करेंगे और sir के आगे जो है वो कौमा आएगा और sir का S जो है वो capital होगा next हम next line में start करेंगे respectfully respectfully का R जो है वो capital होगा इसके आगे कौमा आएगा it is stated that और it is stated that और यहां पर it का I small होगा I am next हम start करेंगे I am यहां पर जो हम I हम लगा रहे हैं वो I capital होगा I am not feeling well I am not feeling well well के बाद full stop आएगा so so के आगे जो है वो कौमा आएगा कि अभी बात जो है वो जारी है I am और यहां पर I जो है वो capital आएगा यहां पर जितना भी हम I pronoun use करेंगे उसमें I जो है वो capital होगा I am unable to come to school today और यहां पर two day के बाद full stop आएगा next है next जो हम kindly लखेंगे वो next paragraph में लखेंगे और next line में लखेंगे next paragraph होगा kindly allow और kindly का के जो है वो capital होगा kindly allow me one day leave leave के बाद full stop और जहां पर भी मैंने आपको बताया है कि I आएगा वो capital होगा I shall be very thankful thankful के बाद full stop आएगा और यहां पर हम इसी के left side पर हम write करेंगे yours obediently इस चीज़ का आप लोगो ने ख्यार रखना है कि yours का you जो है वो capital होगा और yours के यू यू और यू आर वहां के उपर जो है apostrophe नहीं आएगी yours obediently obediently का उस्माल होगा और इसके आगे full stop आएगा आगे हम name write करेंगे आपका जो नाम होगा class है class 3 है और इसके इलावा जो date है वो हम right side पर mention करेंगे और वो इस तरह से होगी date और 23rd June इसके बाद कौमाएगा 2020 और यहां पर जब यह notes write के गे थे तो यहां पर 23rd था तो आपने अपनी जो according date है इसके मताबिक हम जिस तरह से write जो है वो कर लेंगे और यहां तक हम लोगों ने आज जो application for sick leave है इसको complete कर लिया आप लोगों ने dear students आप ने इस application को अच्छी तरह से learn कर लेना है इसके pattern को समझ लेना है और full stop और commerce का ख्याल रखना है और जहां alphabets जो है वो capital आते हैं वहां पर आपने उनको alphabets को capital write करना है और अच्छी तरह से इसको learn करना है और write करना है